सभी त्रिकोण मिती अनुपातों को किसी भी एक त्रिकोण मिती अनुपात में व्यक्त करना यदि हमें एक त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद हो तो हम अन्य त्रिकोण मिती अनुपात ग्याद कर सकते हैं जैसे यदि हमें cos a को sin a के पदों में व्यक्त करना है तो हमने एक त्रिकोड मित्य अनुपातों में संबन देखा है उसका हम उप्योग कर रहे है sin square a plus cos square a is equal to 1 यहाँ से यदि हम cos a को sin a के पदों में वेक्ट करना चाहते हैं तो इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं cos square a is equal to 1 minus sin square a और इस प्रकार से यदि हम लिखना चाहें तो cos a का मान क्या हो जाएगा square root 1 minus sin square a तो अब यदि आपको sin का मान पता हो sin a का तो हम इस संबन से cos a के रूप में उसको लिख कर उसकी value भी ग्याद कर सकते हैं तो हमने यहाँ cos a को sin a के पदों में वेक्ट किया बिल्कुल इसी प्रकार यदि हम 10 a को sin a के पदों में वेक्ट करना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं हम जानते हैं कि 10 a बराबर होता है sin a upon cos a और अभी हमने देखा cos a का मान हमने क्या निकाला है square root 1 minus sin square a तो इसी हम उप्योग करें तो हम देखेंगे sin a upon cos a के स्थान पर हम लिख लेते हैं square root 1 minus sin square a तो हम क्या देख रहे हैं कि 10 a को sin a के पदों में इस प्रकार से वेक्ट किया जा सकता है करके देखें पहला sec a को sin a के पदों में वेक्ट कीजिए दूसरा सभी त्रिकोन मिती अनुपातों को cos a के पदों में वेक्ट कीजिए हमने त्रिकोन मिती अनुपातों के बीच संबंदों का अध्यन किया है आईए हम एक संबंद लेते हैं त्रिकोंड मिती अनुपात का एक संबंद लेते हैं और देखते हैं कि उसकी सत्यता की जाच कैसे की जाती है कौट थीटा प्लस टैन थीटा इस इक्वल टू कोसेक थीटा इंटू सेक थीटा त्रिकोर्ण मित्य अनुपातों के बीच ये एक संबन्ध हम लेकर चल रहे हैं देखते हैं क्या ये संबन्ध सही है तो हम बायापक्ष लेकर चल रहे हैं कॉट थीटा प्लस टैन थीटा आप जानते हैं कि कॉट थीटा का मान क्या लिखा जा सकता है cot theta is equal to हम लिख सकते हैं cos theta upon sin theta और इसी प्रकार 10 theta हम 10 theta को लिख सकते हैं sin theta upon cos theta sin और cos के पदों में 10 और cot को लिखा जा सकता है तो हम इसी का प्रयोग करते हुए लिखते हैं cos theta के स्थान पर cos theta upon sin theta और 10 theta के स्थान पर हम लिख रहे हैं sin theta upon cos theta इसे हल कर ले तो LCM लेने पर हमको denominator में क्या मिलेगा sin theta into cos theta और numerator में ये हो जाएगा cos theta यहाँ पर है तो एक और cos theta multiply होगा इसलिए ये हो गया cos square theta बिल्कुल इसी प्रकार LCM लेकर जब हम हल करते हैं तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा sin theta का multiplication sin theta से इसलिए ये भी हो गया sin square theta जब आप numerator देख रहे हैं याने की अंश अंश में देखें तो ये cos square theta plus sin square theta और हमने अभी त्रिकोर्ण मिती अनुपातों में जो संबन में देखा था कि sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है ये सर्वसमी का हम देख चुके है इसका प्रयोग हम कर सकते हैं तो इसकी स्थान पर हम लिखेंगे one upon sin theta into cos theta चलिए अब आप इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं one upon sin theta into one upon cos theta अब इसे ध्यान से देखें one upon sin theta one upon sin theta क्या होता है cos theta cos theta बराबर one upon sin theta और बिल्कुल इसी प्रकार यदि हम बात करें one upon cos की तो वो होता है sec theta one upon cos theta जो है वो है sec theta तो अब इसका उप्योग करें तो आप क्या लिखेंगे one upon sin के स्थान पर 1 upon sin theta के स्थान पर होगा cos theta into 1 upon cos के स्थान पर हो जाएगा sec theta तो यह आप देखेंगे जो संबंध हमने लिया था उसमें यह उसका दायापक्ष है बायापक्ष हम लेकर चले और हमें मिल गया है दायापक्ष इसका मतलब यह जो संबंध हमने लिया ये सही है